आप सबको मेरा नमस्कार, जयभीम दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को मेरे ये वीडियो को सराहने के लिए और मुझे इतना प्यार देने के लिए। आज मैं आपके लिए एक नई डिश लेकर आई हूँ, जो एक हाउस वाइफ घर में रहकर कुछ न कुछ सोचते रहती है और अपने फैमिली को खुश करने में लगी रहती है। तो इसीलिए मैं आज मैंने सोचा कि चलो मैं आज ये डिश आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि आज की एक नई डिश क्या है।
आज की हमारी डिश है दाल बाटी। देखते हैं कि हम दाल बाटी कैसे बनाते हैं और इसमें क्या क्या चीज़ें लगती है हमको। तो ये सबसे पहले हमने आटा ले लिया है, जो कि हम लोग चार पांच लोगों के लिए बना सकते हैं, इतना हमने आटा ले लिया है। और आटे के साथ में और क्या क्या चीज़ें मिलाते हैं इसमें, जैसे कि अपना ये हल्दी हो गया, जो कि हल्दी अगर डालते हैं हम लोग तो वो देखने में अच्छी लगती है। और ये अपनी अजवाइन हो गई है, अजवाइन से इसका टेस्ट ही बहुत अच्छा लगता है। और ये तेल हम लोग मोयन के लिए लेंगे कि जो हम लोग मोयन करेंगे तो उससे कि नहीं क्या होगा कि जो हमारी जो बाटी बनती है ना, वो बहुत सॉफ्ट बनती है। और ये नमक अपने टेस्ट के अनुसार लेते हैं, ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होना चाहिए। तो उस प्रकार से हमने ले लिया है। और ये सारी चीज़ें हम लोगों ने इसमें मिक्स कर लिया है। और मिक्स करने के बाद में तेल से हम लोग मोयन करेंगे। मतलब मोयन मतलब जैसे कि खस्ता होना चाहिए हमारी बाटी, कि ये ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए। और अगर कोई अगर छोटा बच्चा भी अगर खाए ना तो आराम से खा सके। तो इसलिए हम लोग तेल का मोयन देंगे। तेल के अलावा हम लोग घी भी डाल सकते हैं, जो देसी घी डालते हैं, लेकिन कई लोग घी नहीं खाते हैं ना, इसलिए हम लोग तेल के साथ में भी बना सकते हैं। तो ये मैं तेल से ही बना रही हूँ। तो ये मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ इसमें तेल से। और ऐसे करेंगे जैसे कि ये लड्डू बन गए हैं, इस प्रकार के ऐसे पूरे लड्डू बन जाना चाहिए। इतना हम लोग तेल डालकर मोयन करेंगे, जिससे कि हमारी जो बाटी बनेगी ना, ये बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट लगेगी और खाने में भी बहुत अच्छी टेस्टी लगती है ये। तो बस ये हमने मोयन हो गया है। उसके बाद में अब ये थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे हम लोग। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम लोग इस आटे को अच्छा गूँथ लेंगे। और गूँथने के बाद में थोड़ा सा ये हार्ड ही रहने देंगे, क्योंकि हमें इसको ना ढक कर रखना है आधे घंटे के लिए, ताकि वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये हमने आधे घंटे के लिए इसको ढक कर रख देंगे। तो जब ढकने के बाद में देखेंगे कि इतना अच्छा सॉफ्ट दिखता है और इतना अच्छा लगता है इसमें देखने में कि ये ऐसा लगता है कि बस पूरी बाटी हमारी तैयार हो गई है। ऐसा ये देखिए, ये कितना अच्छा आटा लग रहा है हमारा, ये पूरा सॉफ्ट सॉफ्ट हो गया है आधे घंटा रखने के बाद में। अब देखते हैं हम लोग धीरे धीरे इसके एक एक करके हम लोग इसकी पूरी लोई जो बनाते हैं ना, हम लोग रोटी बनाते हैं तो रोटी के प्रकार की जैसे हम लोग लोई बनाएंगे, लेकिन मैं उस लोई जैसे नहीं बनाऊंगी इसमें। ये अपने ये देखो मैं किस प्रकार से बना रही हूँ इसमें बाटी। ये अच्छे से मतलब इसका जो जॉइंट होता है ना, ये पूरा मिल जाना चाहिए, खुला नहीं रहना चाहिए जॉइंट। तो वो ये देखो ये पूरा मैंने मिला लिया है अच्छे प्लेट में रख के, ये पूरे कोपर में ही मिक्स किया है मैंने। एक एक करके ये पूरी लोई बना ली है, लोई जैसे मतलब बाटी बना ली है। तो ये हमारी पूरी धीरे धीरे ये पूरी बाटी बन गई है हमारी। ये देखो ये मैंने इतने बना ली है, मतलब कम से कम पच्चीस, बीस पच्चीस होएगी ये। और इसके बाद में हम लोग देखते हैं कि अब हम इसमें ना एक कुकर में एक डिब्बे में स्टीम करने रख देंगे। स्टीम से क्या होगा कि जो अंदर जो रहता है ना वो कच्चापन नहीं रहेगा इसमें। और फिर इसके बाद में हम लोग इसको सेक लेंगे। तो सेकने से क्या होगा, ये देखो ये मैंने स्टीम कर लिया है, ये कितनी अच्छी लग रही है स्टीम वाली बाटी। अब ये स्टीम हो गई है हमारे वाली, इसको मैंने थोड़ा पंखे में डाल दिया है ताकि इसका जो पानी है ना वो सोख ले, उसके लिए मैंने पंखे में डाल दिया। और अब मैं इसमें ओवन है ये, तो ये ओवन गैस पे रख कर मैंने इसको थोड़ा सिखाए सिकाई कर ली है इसकी। तो देखिए ये कितनी अच्छी दिख रही है सेकने के बाद में, ज़्यादा जली भी नहीं है, कुछ नहीं है। इसको हमें बार बार पलटाना पड़ता है ताकि वो ज़्यादा जले नहीं। और पक तो पहले ही गई है, जो हमने स्टीम दिया था ना उसमें ये पूरी बाटी पक गई है, इसलिए उसको कच्चे रहने का तो कोई मतलब ही नहीं है कि ये कच्ची रह सकती है। तो ये हमारी हो गई। अब इसमें हम लोग हल्का सा थोड़ा सा इसके जो अंदर जो फट गई है ना उसके अंदर वो बाटी में तेल जाना चाहिए, उसके लिए हमने डाल दिया है। और अब हम इसके बाद में बनाएंगे दाल। तो ये हमारी पूरी मिक्स दाल है जो हम लोग दाल बाटी बना रहे हैं ना, तो उसके लिए हमको दाल की भी तो ज़रूरत पड़ेगी, तो इसलिए हम लोगों ने ये पूरी दाल मिक्स कर ली है। जैसे तुअर की है, उड़द की है, मूंग की है, मतलब सारी चीज़ें हमारे घर में जितने भी दालें रहती है ना, थोड़ा थोड़ा एक एक मुट्ठी लेकर हम लोगों ने पूरी दाल बना ली है। इसको कुकर में डालकर मैं इकट्ठे पूरी दाल मिक्स करके इसको धोकर उबाल लूँगी। और अच्छे से जब तीन चार सीटी लग जाएगी ना, तो उसके बाद में उबालने के बाद में हम लोग इसको फ्राई कर लेंगे। जैसे कि अपना ये हल्दी, नमक, मिर्ची, धनिया, ये पूरा मसाला है हमारा वाला जो हमको दाल में हम लोग डालते हैं। जैसे ये प्याज वगैरह हो गया, लहसुन हो गई, हरी मिर्ची हो गई, टमाटर वगैरह हो गए, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें दाल में तो वैसे भी डालते ही है।
तो ये हम लोग इसमें फ्राई कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये पूरा फ्राई करने के बाद में हमारी दाल और बाटी ये पूरी तैयार हो गई है। और ये वीडियो आपको देखने के बाद में कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। नमस्कार, जय भीम।